क्या कोई किसी को सोल्जर बनने के लिए प्रशिक्षित करता है तो क्या उसको सैनिक होना जरूरी है? आप सोच रहे होंगे कि हाँ, जरूरी है, लेकिन यहाँ थोड़ा सा ट्विस्ट है। माइगोव पर कमलकांत जी ने मीडिया की एक रिपोर्ट साझा की है जो कुछ अलग बात कहती है। ओडिशा में अराखुड़ा में एक सज्जन है Nayak Sir. वैसे तो इनका नाम SiluNayak है, पर सब उन्हें Nayak Sir ही बुलाते हैं। दरअसल वे मैन ऑन आ मिशन है। वह उन युवाओं को मुफ्त में प्रशिक्षित करते हैं जो सेना में शामिल होना चाहते हैं। Nayak Sir के ऑर्गेनाइजेशन का नाम महागुरु बटालियन है। इसमें फिजिकल फिटनेस से लेकर इंटरव्यूज तक और राइटिंग से लेकर ट्रेनिंग तक, इन सभी पहलुओं के बारे में बताया जाता है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि उन्होंने जिन लोगों को प्रशिक्षण दिया है, उन्होंने थल सेना, जल सेना, वायु सेना, सीआरपीएफ, बीएसएफ ऐसे यूनिफॉर्म फोर्सेस में अपनी जगह बनाई है। वैसे आप ये जानकर भी आश्चर्य से भर जाएंगे कि SiluNayak जी ने खुद ओडिशा पुलिस में भर्ती होने के लिए प्रयास किया था, लेकिन वो सफल नहीं हो पाए। इसके बावजूद उन्होंने अपने प्रशिक्षण के दम पर अनेक युवाओं को राष्ट्र सेवा के योग्य बनाया है। आइए हम सब मिलकर Nayak Sir को शुभकामना दें कि वह हमारे देश के लिए और अधिक नायकों को तैयार करें।
ମୁଁ ଏଠିକି ଆସିଲିଣି ଚାରିରୁ ସାଢ଼େ ଚାରି ବର୍ଷ ହେବ। ମୁଁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଥମ ବର୍ଷ ଏଇ ଗାଁରେ ବୁଲୁଥିଲି, ଏମିତି ଗୋଟେ ସାଙ୍ଗ ମୋତେ କହିଥିଲା ଯେ ଚାଲ ସେଠିକି ଯିବା, ସେଠି ଦୌଡ଼ା ଦୌଡ଼ି କରିବା। ତ ମୁଁ ଏଠିକି ଆସି ଦେଖିଲି ଏଠି ଡିସିପ୍ଲିନ୍। ଭାଇ ସବୁବେଳେ ଏଠି କୁହନ୍ତି, ଯିଏକି ଆମର ସିଲୁ ଭାଇ, ମହାଗୁରୁ ବାଟାଲିୟନ ଯେ ପ୍ରତିଷ୍ଠାତା, ସେ ସବୁବେଳେ କୁହନ୍ତି ଯେ ଡିସିପ୍ଲିନ୍ ସବୁବେଳେ ମେଣ୍ଟେନ୍ କର, ଆଉ ମୁଁ ଯାହା ରୁଟିନ୍ ଦେଉଛି ତାକୁ ସବୁବେଳେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କର। ତ ମୁଁ ତା ସେଇ ରୁଟିନ୍କୁ ମାନେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରିବାକୁ ଯାଇ ତ ଏମିତି ସକ୍ସେସ୍ ଟିକେ ପାଇଛି। ପ୍ରଥମେ ରନିଂ ପାଇଲି, ଆର୍ମିରେ କଟିଲି। ଭାଇ କହିଲେ ଜମା ହାର ମାନିବ ନାହିଁ। ତ ଏଠି ମାନେ ଦୌଡ଼ା ସହିତ ମନୋରଞ୍ଜନ ମନୋରଞ୍ଜନ ବି ହେଉଛି।